हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं ramakantpatrl और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara। जी हाँ स्टूडेंट्स, यदि आप बीएससी एग्रीकल्चर करना चाह रहे थे या हॉर्टिकल्चर या फॉरेस्ट्री आप करना चाह रहे थे या पीईटी करना चाह रहे थे, बीटेक करना चाह रहे थे या बीटेक आप फूड टेक्नोलॉजी करना चाह रहे थे, तो स्टूडेंट्स counselling, second counselling कब से होगी, आइए इस पर जरा जानकारी देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स सेकंड counselling से पहले आपको जानना होगा सीट आवंटन यदि आपको हो चुका है, यदि आपको कॉलेज मिल चुका है और यदि आप सीट को सुरक्षित नहीं कर पाते हैं और आगामी चरण की counselling में भाग लेना चाहते हैं और यदि आपने फर्स्ट counselling में आपको कॉलेज मिला और आपने सीट नहीं लिया, सीट छोड़ दिया है, तो स्टूडेंट्स इस हेतु आवेदन आपको 24 तारीख से 28 तारीख करना था, जो आपने कर चुके होंगे। यदि आपने ऑटो अपग्रेडेशन पर डाला होगा, यदि आपने फ्लॉट किया होगा या कन्वर्जन किया होगा सीट को, तो आपका जो रिजल्ट है 31 अगस्त को या 1 सितंबर के मध्य में आपका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा कि आपको फर्स्ट counselling में अपग्रेड होकर कौन सा कॉलेज मिला है। अपग्रेड का आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद में क्या होगा, जो सीट रिजर्व थी आपने रिजर्व रख लिया अपनी सीटों, उसके बाद में जो सीट बचेगी तो जो रिक्त सीट रहेंगी आपकी, वैकेंट सीट रहेंगी, उसकी जानकारी आपको 4 सितंबर को मिल जाएगी। और जब 4 सितंबर को आपको वैकेंट सीट मिल जाएगी तो स्टूडेंट्स कुछ इस तरीके से आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे नोटिस पर, तो स्टूडेंट्स आपको यहाँ पर सीट मैट्रिक्स मिल जाएगा। सीट मैट्रिक्स पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको वैकेंट सीट का ऑप्शन मिल जाएगा कि कहाँ पर कितना सीट डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको अपना सीट डिस्ट्रीब्यूशन पता चल जाएगा कि कहां पर कितनी सीटें आपकी वैकेंट रह गई है। सेकंड counselling आपकी जो चालू हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी 9 से 20 सितंबर के बीच में। जी हाँ स्टूडेंट्स, सेकंड counselling आपकी चालू होगी 9 सितंबर से 20 सितंबर के बीच में आपकी सेकंड counselling चालू हो जाएगी। वहीं पर फिर स्पॉट counselling, जिसे हम लोग थर्ड counselling के नाम से जानते हैं, वो होगी आपकी 23 से 26 सितंबर के बीच में। तो यदि आपने फर्स्ट counselling में पार्टिसिपेट नहीं लिया था तो आपने उसको अपग्रेड करा लिया होगा, ठीक है, 24 से 28 के मध्य में। यदि आपने टोटली नहीं करवाया है तो फिर आपको वेट करना होगा यहाँ पर, ठीक है। सेकंड counselling counselling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यदि ऑप्शन खुलेगा तो आप ट्राई कर लीजिएगा, नहीं तो यदि आपको कॉलेज मिला था तो आपको 24 से 28 तारीख के बीच में ही वहां पर लॉक करना था। सुरक्षित यदि आप सीट नहीं लग कर पाए हैं तो भी आपको इसमें कहा गया कि आपको 24 से 28 अगस्त के बीच में सीट को क्या करना था, निरस्त करना होगा। तो आप सीट को निरस्त कर सकते थे या उसे आप ऑटो अपग्रेड में डाल सकते थे। दो ऑप्शन आपके पास में थे। यदि आपने दोनों ऑप्शन नहीं किए हैं तो मे बी सेकंड counselling में आप पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी सेकंड counselling जब चालू होगी तो आप एक बार पोर्टल ओपन करके चेक कर सकते हैं। जिनको कॉलेज मिल चुका होगा उनको कॉलेज मिला, उन्होंने कोई भी प्रक्रिया में भाग ही नहीं लिया, तो उनके लिए ठीक है अब सेकंड counselling हो ये पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन हाँ जिनने फर्स्ट counselling में पार्टिसिपेट किया था उन्हें कॉलेज मिला, उन्होंने फीस जमा कर दिए, कॉलेज पसंद नहीं था तो उन्होंने फ्लॉट करा लिया, तो 31 से 1 तारीख के मध्य में सीट आवंटित कर दी जाएगी। उन्हें कितनी सीटें बची हैं 4 सितंबर को डिक्लेयर हो जाएगा।
जिन कॉलेज, जिन लोगों को कॉलेज मिला है, जिन लोगों ने फीस पे करके कॉलेज ले लिया है, उनका मनपसंद कॉलेज था तो वो कॉलेज ज्वाइन कर लेंगे। उन्हें सेकंड counselling में और ये रिक्त सीटों में कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, प्रॉब्लम किसके लिए है, जिन्हें कॉलेज मिला पसंद नहीं था, उन्होंने फीस पे कर दिए और फ्लॉट करवा लिए हैं, ऑटो अपग्रेड पर डाल दिए हैं, तो उन्हें वेट करना होगा। 31 अगस्त से 1 सितंबर के बीच में रिजल्ट आपका कभी भी जाएगा। आप अपने आईडी पासवर्ड से चेक कर सकते हैं। आप अपना रिजल्ट चेक करने के लिए यहाँ पर क्या कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद में आपको अपना रोल नंबर डालना होगा, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका पासवर्ड, और आप जैसे ही यहाँ पर पासवर्ड डालने के लिए आएंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, ऑटोमेटिक आपको मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर हो जाएगा। इस कैप्चर डालेंगे, लॉगिन कर लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है। जिन लोगों को देखना नहीं आता है तो वो आप हमें अपना आईडी पासवर्ड और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर सेंड करके चेक करवा सकते हैं। जो भी जानकारी होगी हम आपको अपडेट करते रहेंगे। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं सेकंड counselling जो होगी फिर वो आपकी, ठीक है, 4 तारीख को पता चलेगा कितनी सीटें वैकेंट है। वैकेंट के बाद में आपकी सेकंड counselling चालू हो जाएगी 9 तारीख से 20 सितंबर के बीच में। इसके बाद में भी सेकंड counselling के बाद में कई बार सीट वैकेंट रह जाती है, जिसके लिए स्पॉट counselling होती है, जिसे हम लोग मॉपअप राउंड भी कहते हैं या थर्ड counselling के नाम से भी जानते हैं, जो आपकी 23 से 26 सितंबर के बीच में होगी। तो जिन भी बच्चों को जो भी डाउट है, कुछ इस तरीके से कॉलेज मिले होंगे, जैसे आपको कॉलेज मिला है कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर जांजगीर चांपा मिला हुआ, जिन लोगों को यदि कॉलेज ये पसंद नहीं है तो उन्होंने ऑटो अपडेट कराया होगा, अपडेट कराया होगा, ठीक है। तो 26 तारीख को आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था, आपको आईजी के भी आकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना था। बाय चांस किसी ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवा पाया है, ठीक है, तो उन्हें क्या करना होगा, अपना जो कॉलेज मिला उसे कैंसिल करवाना होगा और अब वो, ठीक है, सेकंड counselling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो जिन बच्चों को जो भी डाउट्स हो आप कमेंट सेक्शन पर मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। मिलेंगे फिर ऐसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.